भगवान श्री राम ने श्वेत मंदिर रामेश्वर बांधते समय पहले मिट्टी के शिवलिंग की पूजा करी कि नहीं करी? जोर से बोलो।
करी थी।
और भगवान श्री राम तो कहते हैं, नहीं को शिव समान प्रिय मोरे, अस परतीत तजमु जन भोरे। शिव द्रोही मम दास कहावा, सो नर सपने मोही नहीं पावा। राम जी कहते रामायण में, जो शिवलिंग नहीं रखता घर में, शिवलिंग का द्रोही है। बिना शिवलिंग के कोई भी देवी देवता अपनी पूजा को स्वीकार नहीं करता है। शिव पुराण में लिखा है, जो अपने घर में शिवलिंग की पूजा कर लेता है उसे किसी देव देवता की पूजा करने की आवश्यकता नहीं है। सारे देवी देवताओं की पूजा शिवलिंग में हो जाएगी, मगर जो शिवलिंग को छोड़कर सारे देवी देवताओं की पूजा करता है उसकी पूजा को कोई भी देवी देवता स्वीकार नहीं करते हैं। विश्वास नहीं तो श्लोक बोल देता हूं। शिवालिंगोपि सर्वेषां देवानां पूजनं भवेत्, सर्वलोकमये यस्मात् शिव शक्तिर्विभु प्रभु। लिंग शिवलिंगोपि सर्वेषां देवानां पूजनं भवेत्। शिवलिंग की पूजा में समस्त देवी देवताओं की पूजा संपूर्ण हो जाती है। ध्यान देना, सच बताओ, घर में शिवलिंग रखना चाहिए कि नहीं रखना चाहिए? समझ में आ गया होगा ना? बिना शिवलिंग के किसी भी प्रकार की पूजा कोई ग्रहण नहीं करेगा। धन्यवाद। जिनको ये शंका है कि स्त्रियों को शिवलिंग को हाथ नहीं लगाना चाहिए, महिलाओं को शिवलिंग को छूना नहीं चाहिए, शिवलिंग की पूजा नहीं करनी चाहिए, ऐसे अज्ञानियों के लिए मैं शास्त्र का प्रमाणिक श्लोक बोलकर बताता हूं। अत्रि भार्य च अनुसूया त्रीणि वर्ष शतानि च मूसलेषु निराहारा सुप्ता सर्वा ततस्तुतान।
अत्रि ऋषि की धर्म पत्नी अनुसैया ने 300 वर्षों तक शिवलिंग की पूजा करके मूसलों पर शयन करके जब तपस्या की तो भोलेनाथ की कृपा से तीनों देवता अनुसैया के बेटे बनकर के पहुंच गए। सुनाऊंगा मैं 8वें दिन की कथा में अनुसैया के तीनों देवता बेटे कैसे बने।